नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका Bhadra IAS Academy में। आज का डेट है twenty fourth of April and Assam Tribune के डेली के Newspaper Analysis में मैं शुभोदीप आप सभी का स्वागत करता हूं। चलिए सबसे पहले देख लेते हैं आज का न्यूज़। uh, यहाँ पे हम लोग बात करेंगे चकमा हाजोंग को लेकर। नाउ एक अभी फ्रेश रो हमें देखने को मिल रहा है over the relocation of these communities to Assam. Actually अभी असम के चीफ मिनिस्टर ने क्लियरली बोला है दैट uh, अभी तक सेंटर से ऐसा कोई uh, हम लोग को डायरेक्टिव नहीं आया है दैट चकमा हाजोंग कम्युनिटी को आसाम में रखा जाए। तो चकमा हाजोंग कम्युनिटी का जो इशू है बहुत दिनों से ही हमें देखने को मिलता है। एक्चुअली ये जो कम्युनिटीज़ है ना, ये ओरिजिनली पता है ईस्ट पाकिस्तान that is Bangladesh के रहने वाला है। बांग्लादेश के भी कहां पर? चित्तगोंग हिल ट्रैक। अब चित्तगोंग हिल ट्रैक कौन सा है? देखो ये है बांग्लादेश, राइट। बांग्लादेश का ये जो पार्ट है ना, इस पार्ट को ही चित्तगोंग हिल ट्रैक रीजन हम लोग बोलते हैं, राइट। Now but 1960 में क्या हुआ था दैट इनके जो बहुत सारे लैंड है वो सबमर्ज हो गए थे पानी के अंदर। क्योंकि वहां पर एक प्रोजेक्ट चला था जिसको हम लोग कहते हैं कैप्ताई डैम प्रोजेक्ट, है ना, जिसके कारण अब अब उनका घर में अगर पानी घुस गया तो उनको तो वहां से भागना पड़ेगा ना यार, है ना। तो वो लोग भागकर इधर इंडिया में आ गए थे। तो वही बोला गया दैट चकमास इनमें जो है ना ये लोग बुद्धिस्ट है और हेजोंग्स जो है ये एक हिंदू कम्युनिटी है, राइट। अच्छा सर, इन लोग को बात देखो, ये तो इशू था जिसके कारण लोग भाग के इंडिया आए थे, बट पास्ट से ही ऐसा देखा जाता है that they have faced many religious persecutions in Bangladesh. In fact Chakmas and Hajongs अगर देख लीजिएगा, they have entered India through the then Lushai Hills districts of Mizoram. देखो अभी ये जो रीजन्स है ना, इन इन रीजन से बेसिकली ये लोग इंडिया में एंट्री मारे थे। फिर बाद में धीरे धीरे ये लोग different other parts of India में हमें सेटल होते हुए देखने को इन्हें मिला, ठीक है। सो, वही बोला गया that within Chittagong Hill Tracts Chakmas अगर देख लीजिएगा ये one of the largest ethnic group है और उस रीजन के पॉपुलेशन का आधा पॉपुलेशन तो इन चकमास जो क्या बुद्धिस्ट कम्युनिटीज है इनके द्वारा ही बनाया जाता है। तो चकमा अनडाउटेडली इस रीजन में पोजेस करता है कि strong genetic affinity to Tibeto Burman groups as well of North East India and East Indian population. In fact Assam में जो चकमा कम्युनिटीज है ना, इनको पता है शेड्यूल्ड ट्राइब स्टेटस भी दिया गया है। और हेजोंग कम्युनिटी की जहां तक बात करें तो they are the fourth largest ethnicity in Meghalaya. Hajongs predominantly ये लोग राइस फार्मर्स हैं and they have the status of scheduled tribe in India, states of Assam as well as Meghalaya. तो ये सब कुछ कुछ इंपॉर्टेंट है एस्पेक्ट्स है जो कि यहाँ पे डिस्कस किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे हम लोग खोंगजोम डे के रिलेटेड। Now Assam Tribune का ही ये न्यूज आर्टिकल है जहां पर मणिपुर गवर्नमेंट ने कमेमोरेट किया था खोंगजोम डे। खोंगजोम डे ये सेलिब्रेट किस लिए किया जाता है? देखो 1890 वॉर में एक वॉर हुआ था जिसको बोलते हैं एंग्लो मणिपुर वॉर। यह एक आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट था तब के ब्रिटिश गवर्नमेंट और किंगडम ऑफ मणिपुर के बीच में। और ये बैटल मणिपुर के खोंगजोम एरिया में एक हिल्स है जिसको बोला जाता है खेबा हिल्स, यहीं पर लड़ा गया था, जिसके क्लियरली रिजल्ट यही था दैट ब्रिटिशर्स विक्टोरियस हुए थे। बट उस समय बहुत सारे ऐसे मणिपुर के फ्रीडम फाइटर्स थे जिनकी जानें गई थी, इसीलिए खोंगजोम वॉर मेमोरियल कॉम्प्लेक्स बनाया गया था जिससे उन सोल्जर्स को रिमेंबर किया जा सके। तो कल को अगर आपके क्वेश्चंस आ जाए खोंगजोम डे कहां पर सेलिब्रेट किया जाता है, you should be very well known to it, that is Manipur, है ना। माफ कीजिएगा इस। Anyways moving on, next pink hydrogen के रिलेटेड आज का न्यूज है। नाउ इंडिया जो है ना ये कंसिडर कर रही है amending atomic energy act of nineteen hundred and sorry हाँ 1962। Now atomic energy act of 1962 में क्या ऐसा है जो अमेंडमेंट करना पड़ा? देखो पहले के एक्ट में था ना प्राइवेट इन्वेस्टमेंट न्यूक्लियर सेक्टर में रेस्ट्रिक्शंस थी, बट इस अमेंडमेंट के साथ प्राइवेट इन्वेस्टमेंट आराम से न्यूक्लियर सेक्टर में किया जा सकता है, जिससे बूस्ट किया जाएगा हमारे देश का न्यूक्लियर कैपेसिटी और साथ ही साथ प्रमोट की जाएगी हमारे देश में clean energy initiatives, particularly hydrogen को यहाँ पे फोकस किया जाएगा। तो करंटली अगर देख लीजिएगा एक्ट रेस्ट्रिक्ट करता है private ownership of nuclear power plant, yes, but ये जो अमेंडमेंट्स बोले जा रहे हैं इससे इनेबल किया जाएगा प्राइवेट कंपनीज को, जिससे वो कुछ कुछ एक्टिविटीज, नॉट सब कुछ बट कुछ कुछ एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट कर सके, जैसे जैसे financing, project development, equipment supply, इन सब चीज़ों में। और इसी चीज़ों से बोला जा रहा है प्रोडक्शन किया जाएगा फ्यूचर में पिंक हाइड्रोजन। नाउ आपने तो ग्रीन हाइड्रोजन बोला था बहुत पहले, ग्रीन हाइड्रोजन तो हम लोगों ने सुना है क्या होता है, राइट, बट ये पिंक हाइड्रोजन नया कौन सा हाइड्रोजन आ गया भाई? देखो इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि मुझे लग रहा है नेक्स्ट ईयर प्रीलिम्स में आपको इन सबसे क्वेश्चंस पूछा जा सकता है, राइट। पिंक हाइड्रोजन जिसको जनरेट किया जाता है through electrolysis powered by nuclear energy. Now types of hydrogen अगर देख लीजिएगा, एक होता है ग्रे हाइड्रोजन, एक होता है black hydrogen, blue hydrogen, green hydrogen, है ना। देखो इनके नाम तो पता है, अब नया एक हाइड्रोजन है पिंक हाइड्रोजन, बट और भी है टर्क्वेज एंड येलो हाइड्रोजन, ये सब भी है जो कि ऑफकोर्स बाद में देखते हैं। पहले तो हम लोग देख लेते हैं जो जो हम लोग को पता है, जैसे ब्लैक हाइड्रोजन, ये गैसिफिकेशन प्रोसेस से इसको यू नो एक्सट्रैक्ट किया जाता है और इसका मेन सोर्स है कोल। वैसे ये ग्रे हाइड्रोजन जिसको स्टीम रिफॉर्मिंग प्रोसेस के थ्रू नेचुरल गैस से एक्सट्रैक्ट किया जाता है। वैसे ही आता है ब्लू हाइड्रोजन जिसको steam reforming and carbon capture के थ्रू नेचुरल गैसेस से प्रोक्योर किया जाता है। और हम लोगों ने जो पास्ट में देखा था ग्रीन हाइड्रोजन, जिसके बारे में बहुत ज़्यादा हमने आर्टिकल देखा था the Assam Tribune, the Indian Express, the Hindu, सब में, वो है ग्रीन हाइड्रोजन, जिसको इलेक्ट्रोलाइसिस प्रोसेस के थ्रू रिन्यूएबल एनर्जी के थ्रू एक्सट्रैक्ट किया जाता है। अभी जो हम लोग बात कर रहे हैं ये है पिंक हाइड्रोजन, जिसको अगेन इलेक्ट्रोलाइसिस प्रोसेस ही इस्तेमाल किया जाएगा, बट इसका सोर्स रिन्यूएबल एनर्जी नहीं रहेगा, इसका सोर्स रहेगा न्यूक्लियर एनर्जी, ठीक है। और बाद में जो टर्क्योइस हाइड्रोजन, ये पायरोलाइसिस के थ्रू नेचुरल गैस से एक्सट्रैक्ट किया जाएगा, और इलेक्ट्रोलाइसिस से, अ, के थ्रू सोलर गैस से एक्सट्रैक्ट करने वाला जो हाइड्रोजन है उसको हम लोग बोलेंगे येलो हाइड्रोजन। नेक्स्ट न्यूज हम लोग रॉस आइस शेल्फ के बारे में डिस्कस करेंगे। रॉस आइस शेल्फ, देखो अंटार्कटिका आपको पता है ना, so this is Antarctica, right. और अंटार्कटिका के ये वाला जो पार्ट दिख रहा है आपको, this part is called Ross region of Antarctica. Researchers ने रिसेंटली डिस्कवर किया है दैट एक मैसिव जो ये रॉस का आइस शेल्फ है ये जंप लगा रहा है ट्वाइस ए डे। अरे भाई ये क्या है भाई, देखो यहाँ पे क्या है हमको समझना पड़ेगा। एक्चुअली यहाँ पे देखा जा रहा है that tremors of earthquake fault, मतलब ये अर्थक्वेक जो फॉल्ट है ना, यहाँ पे जो फॉल्ट क्रिएट हुआ है वहाँ पे ट्रिमर्स हमें देखने जाते हैं, जिससे रॉस आइस शेल्फ जो है वो धीरे-धीरे समय के साथ-साथ वीक हो रहा है। और कहा जा रहा है ये एक one of the major reason है जिसके कारण यहाँ का आइस धीरे-धीरे मेल्ट कर रहा है और ओवरऑल सी लेवल में हमें राइज देखने को मिल रहा है। रो सो ये सडन जंप जो है ये अकर करता है जब दो सेक्शन ऑफ आइस प्रेस करता है अगेंस्ट ईच अदर, जिससे रबिंग होता है और रबिंग से टेंशन क्रिएट होता है, जैसे टेक्टोनिक प्लेट्स में होता है ना वैसे। सो रिसर्चर टीम ने जो है एम्फेसाइज किया है दैट आइस क्वेक्स और fracture they are natural occurrence of ice shelves, जो कि अभी अंटार्कटिका के रॉस आइस शेल्फ में क्लियरली देखने को भी हमको मिल रहा है। तो कहीं ना कहीं तो पता है दो ग्रुप ऑफ ज्योग्राफर्स है या फिर स्कॉलर्स हम लोग जो बोल सकते हैं, आ, ये शायद आप लोगों को थोड़ा एक्स्ट्रा नॉलेज मैं दे रहा हूँ। दो ग्रुप ऑफ स्कॉलर्स है जो कि एक ग्रुप बोलता है दैट ये जो क्लाइमेट चेंज है ना वो हम लोग का कार्बन एमिशन के लिए ये सब चीज़ों के कारण हो रहा है, और एक ग्रुप ऑफ ज्योग्राफर्स है वो बोल रहा है दैट देखो भाई ये जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है ये नेचुरल क्लाइमेट चेंज है, दैट इज पूरा दुनिया जो है अलग-अलग फेजेस ऑफ क्लाइमेट चेंज से गुजर रहा है, और अभी जो फेज वाला क्लाइमेट चेंज है वो है आपका इंटरग्लेशियल पीरियड। इंटरग्लेशियल पीरियड क्या होता है? देखो एक पीरियड होता है जिसको बोला जाता है ग्लेशियल पीरियड। ग्लेशियल पीरियड में क्या होता है, ग्लेशियर्स बनते हैं। तो दो कंसेक्यूटिव ग्लेशियर पीरियड के बीच वाला जो पीरियड है उसको कहते हैं इंटरग्लेशियल पीरियड। इसमें क्या होता है, ग्लेशियर्स पिघलते हैं, और ये थ्योरी ज्योग्राफर्स एंड स्कॉलर्स के द्वारा दिया जाता है। तो बेसिकली, आ, शायद, आ, ये जो हम लोग एनालिसिस कर रहे हैं तो इस एनालिसिस से भी that can be you know, that can be one of the conclusion out of it, right? So anyways guys, this was all about the discussion that we had for this very session. I hope that this is a productive discussion. Uh, chalo, uh, just download this, uh, PDF, of course. Uh, links are given in the description. And yes, uh, just contact us if you come up with any sort of issues regarding your preparations. We are always there to help you up at Bhadra IAS Academy. Chalo, milte hain next class mein. Bye bye.